अपराजिता। अपराजिता का पौधा, जड़, पुष्प, हर एक चीज वशीकरण में प्रयोग होता है, तंत्र क्रियाओं में प्रयोग होता है। आज हम आपको एक खास बात बताएँगे। देखिए, अपराजिता जो होता है वो नीला और सफ़ेद दो रंगों में होता है, जो पुष्प होता है, और इस पुष्प को विष्णु कांता भी कहते हैं। अगर आपके घर में अपराजिता का पौधा है तो इसका मतलब भगवान श्री हरि विष्णु साक्षात आपके घर में हैं। हालाँकि इस पौधे को, अपराजिता का जो प्रयोग है, तंत्र मंत्र और टोनो टोटके के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। अपराजिता का आप सबसे पहले तो निमंत्रण दे के आइए, आप उनसे बोल कर आइए कि आप किस काम से उनको लेने जा रहे हैं, और फिर अगले दिन आप जाकर उसको लेकर आइए पुष्प को और छाया में सुखाएँ। तो इसको आप रखिए हमेशा अपने पास। ये पुष्प जो है ना, बहुत ही दुर्लभ एक तंत्रोक्त वस्तु हो जाएगा। तो चलिए आज हम आपको खास प्रयोग बताएँगे। देखिए, कभी-कभी क्या होता है, आपको लगता है आपके पीछे कोई है, आपको कोई परेशान कर रहा है, कुछ अदृश्य शक्ति आपको परेशान करती है, या फिर आपको रात में सपने में बार-बार कोई मृत व्यक्ति आपको दिखता है, आप परेशान हैं, तब ऐसे में एक छोटा सा काम कीजिए। ब्लू कलर का जो अपराजिता होता है, उस पौधे की जड़ थोड़ा सा तोड़कर आप पहले प्रणाम करके आइएगा एक दिन पहले, और अगले दिन जाकर थोड़ा सा तोड़कर ले आएँ। इसको धूप दीप दिखाइए, साफ कर लें, और फिर ब्लू कलर के कपड़े में बांधकर आप अपने पास हमेशा रखें। आप सोते हैं तो तकिए के नीचे रखें, आप इसको चाहें तो आप इसको धारण भी कर सकते हैं। इससे क्या होता है ना, जो ऊपरी बला नज़र हाय बद्दुआ होता है, उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। अगर आपको लगता है कि आपके घर में किसी ने टोने टोटके किए हैं, कई बार ऐसा देखा जाता है घर के दरवाजे पर लोग बहुत कुछ फेंक के चले जाते हैं, तब ऐसे में आप अपराजिता, सफ़ेद वाला जो अपराजिता पुष्प होता है उसका जड़ लेकर आइएगा और उसको ब्लू कलर के कपड़े में बांधकर घर के मुख्य दरवाजे के ऊपर लगा दें, बाहर की तरफ से। आप देखिएगा लोगों का टोना टोटका, नज़र दोष सब हट जाएगा और आपकी परेशानी समाप्त होगी। धन की मुश्किलें भी दूर करता है अपराजिता। आपको लगता है कि लाख प्रयास करने के बाद भी बरकत नहीं है, जीवन में खुशियां नहीं आ रही, तब ऐसे में रविवार के दिन अपराजिता, ब्लू अपराजिता की जड़ थोड़ा सा लेकर आइए और उसे किसी चांदी की डिब्बी में बंद करके पूजा स्थान पर पहले धूप दीप दिखा लीजिएगा, फिर पूजा स्थान पर चांदी की डिब्बी में रखें और नियमित रूप से धूप दीप दिखाते रहे। आप देखिएगा धन आता रहेगा। क्योंकि कहा जाता है अगर आप अपराजिता का जड़ घर में ले आते हैं तो चोरी भी नहीं होती, निगेटिव एनर्जी भी दूर रहती है और गरीबी भी दूर हो जाती है, नौकरी में सफलता भी देता है। अगर आपको लगे कि जॉब में लगातार असफलता और अगर कुंडली में राहु बिगड़ जाए, अब राहु, केतु और शनि ये तीन ग्रह ऐसे हैं जिनका नाम सुनकर ही डर लगता है।
तो अगर कुंडली में राहु बिगड़ जाए तब एक छोटा सा प्रयोग करें। राहु जीवन में आकस्मिक चीज़ें बहुत करवाता है, या तो आकस्मिक रूप से चीज़ों को बढ़िया करेगा या फिर बिगाड़ देगा। तो आपको लगे कि अचानक से जीवन में परेशानियां ही परेशानियां एक के बाद एक आ रही है, तो इसका मतलब है राहु एक्टिव हो चुका है। तो राहु से छुटकारा पाने के लिए, उसके बुरे दशाओं से छुटकारा पाने के लिए 40 दिन तक लगातार एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं, शनिवार का दिन हो तो और, मतलब 40 दिन तक लगातार। आप महिला हैं, पुरुष हैं, कोई भी किसी भी अवस्था में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस डालना है, टोकना नहीं है। धन्यवाद।